गुड इवनिंग प्यारे प्यारे बच्चों। आज हम लोग एक बहुत ही नया chapter that is alcohol, phenol, ether पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, पिछली क्लास में मैंने आपको हेलो एल्किन हेलो एरीन पूरा पढ़ा दिया था, आप लोगों ने इसके क्वेश्चंस भी लगा लिए। अब हम लोग जो है इसके आगे का टॉपिक पढ़ रहे हैं, that is alcohol, phenol and ether. सबसे पहले जानिए कुछ बेसिक से हम लोग शुरू करेंगे और फिर जो है कॉम्प्लेक्स की तरफ बढ़ेंगे। लाइक एक ग्रुप होता है जिसको कहते हैं हाइड्रोक्सिल ग्रुप। कौन सा ग्रुप? Hydroxyl group. और this is the functional group of alcohol, right? Alcohol like देखिए, अब ALCOHAL, अब ये फंक्शनल ग्रुप है, अब ये फंक्शनल ग्रुप कुछ ग्रुप से लगेगा। लाइक मान लीजिए लगा है ROH, ये लगा हुआ है CH2OH, that is benzyl alcohol. लेकिन ये दोनों ही this is benzyl alcohol. और क्या हो सकता है, जैसे कि phenol, this is orthocresol और this is enol. मुझे लगता है कि आप ये सारे <coughs> स्पेसीज से वाकिफ हैं, बहुत अच्छे से पता है ये सारी चीज़ों के बारे में। चलिए ठीक है, अब पता कैसे करते हैं कि कोई भी स्पेसीज ALCOHAL है कि कुछ और है, पी करके ALCOHAL को कैसे पता करेंगे? तो ALCOHAL का टेस्ट है, मान लो ALCOHAL है, PHENOL है और ETHER या इनॉल है, इनको कैसे टेस्ट करेंगे तो पढ़ते हैं। लिखिए लिखिए ऑल Alcohol give red color with this is important, ceric ammonium nitrate. इसको डिनोट करते हैं CAN। तो अगर ALCOHAL होगी in the form of substrate तो हमने रिएजेंट लिया सेरिक अमोनियम नाइट्रेट, जैसे उसे पास करेंगे तो कौन सा कलर दिखेगा? रेड। चलो देखो, phenol and phenols give violet color with neutral FeCl3 due to complex formation. Due to complex formation. तो भैया ALCOHAL क्या देंगी? न्यूट्रल FeCl3 के साथ की ceric ammonium nitrate? Ceric ammonium nitrate. और PHENOL और इनॉल किसके साथ टेस्ट देते हैं? न्यूट्रल FeCl3 के साथ। वॉयलेट कलर बनाते हैं, रीजन क्या है? Complex formation. चलिए अब बात आती है ALCOHAL और कार्बोक्सिलिक एसिड।
देखिएगा, और हमने इसको ट्रीट किया कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड और हीट किया, तो alcohol is something ROH and carboxylic acid is something RCOOH। Interesting चीज़ ये है, यहाँ से ALCOHAL से हाइड्रोजन और एसिड से हाइड्रोक्सिल ग्रुप निकला और क्या बनेगा RO, ठीक है, COR, this is ester और साथ में वाटर। इसकी ईस्टर की स्मेल कैसी होती है? Fruit like, Frooti smell. और इस प्रोसेस को कहते हैं स्टेरिफिकेशन। तो यहाँ पर OH बॉन्ड ब्रेक हुआ है और यहाँ पर CO bond break हुआ है। हो गया। चलो एक क्वेश्चन है, the question is ethyl alcohol and phenol can be distinguished by। सबसे पहली बात है न्यूट्रल FeCl3, दूसरी बात है ब्रोमीन वाटर, तीसरी बात है सेरिक अमोनियम नाइट्रेट, चौथी बात है आयोडोफॉर्म टेस्ट। मुझे लग रहा है आपको याद भी आ गया होगा, एथाइल ALCOHAL दे रहा था, PHENOL नहीं दे रहा था, है ना, आयोडोफॉर्म टेस्ट। और पांचवी बात है Sodium metal, this is the, आपको पता है एसिडिक हाइड्रोजन का टेस्ट है, it is test of acidic hydrogen. और उसके बाद है that is aqueous sodium hydroxide. तो कौन कौन सा रिएजेंट काम करेगा? कह रहे सर पहला वाला तो दिख रहा है, दूसरा भी पढ़ा है सेरिक अमोनियम और आयोडोफॉर्म वाला देखा था आप लोगों ने, and aqueous sodium hydroxide, note कर लीजिए, ठीक है। तो एक्वस सोडियम हाइड्रोक्साइड वाला जो तुमने देखा है ये कैसे होगा? तो कह रहे सर जैसे कुछ दिखा दें, ये सारे टेस्ट पढ़ा रखे हैं ऑलरेडी, एक दो दिखा देते हैं। जैसे ALCOHAL है, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ टेस्ट देगा क्या? नहीं देगा। कौन देगा? PHENOL. अगर मैं तुमको ये दिखाऊं ब्रोमीन वाटर वाला, ब्रोमीन वाटर वाला कौन देगा? PHENOL देगा। तो लाइक ये है PHENOL, PHENOL को आपने ट्रीट किया ब्रोमीन वाटर के साथ, तो यहाँ पर क्या होगा? 2,4,6 tribromo phenol, this is 2,4,6 tribromo phenol. और कैसा प्रेसिपिटेट? White precipitate. और ALCOHAL ब्रोमीन वाटर के साथ टेस्ट नहीं देता। हो गया नोट? हाँ या ना? अब आते हैं आगे, लिखिए, हेडिंग डालिए मोनोहाइड्रिक ALCOHAL. अब monohydric alcohol like R CH2OH CHOH R R N C।
This is primary alcohol. Degree of alcohol कैसे डिसाइड होती है? डिग्री ऑफ कार्बन से। Secondary alcohol, tertiary alcohol. Okay, अब आते हैं कुछ ऐसे मेथड पे जिससे हम प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी ALCOHAL को डिस्टिंग्विश कर सकें। ठीक है, आगे बढ़ जाऊं, हेडिंग डालिए method to distinguish primary, secondary and tertiary alcohol. Degree of alcohol कैसे पता करें? सबसे पहले आता है that is Lucas test. सुना भी होगा, बहुत फेमस है ल्यूकास टेस्ट। ल्यूकास टेस्ट में क्या होता है, ALCOHAL लेते हैं और मैं एरो पे ही रिएजेंट लिख दे रहा हूँ, क्या 10 बार लिखोगे। रिएजेंट ले लेते हैं कॉन्सेंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड। ठीक है, this is reagent. और आपका प्रोडक्ट बनता है एल्काइल क्लोराइड और साथ में पानी। ये जो एल्काइल क्लोराइड है it is, क्योंकि ये नॉन पोलर है तो it is insoluble in water and कैसा दिखेगा, अपीयर एज टर्बिड और क्लाउडीनेस, अपीयर एज टर्बिड और क्लाउडीनेस। ठीक है, लिखिए Lucas test is example of nucleophilic substitution reaction and intermediate is, reaction intermediate is carbocation. Hence reactivity order क्या होगी?
बताओ कार्बोकैटायन का रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होता है? टर्शियरी, सेकेंडरी और, तो टर्शियरी ALCOHAL, सेकेंडरी ALCOHAL और प्राइमरी ALCOHAL. ठीक है, चलिए अब बात आती है कि जो टर्शियरी ALCOHAL है, अगर ALCOHAL टर्शियरी है, अगर ALCOHAL सेकेंडरी है और अगर ALCOHAL प्राइमरी है, तो the tertiary alcohol will give turbidity, the tertiary alcohol will give turbidity at once, तुरंत। This will give turbidity within 5 minutes. और यहाँ पर लिखिए no turbidity at room temperature, but it may appear on heating, it may appear on heating. हो गया। चलिए देखते हैं इस पर एक बार क्वेश्चन आया था, कैसा क्वेश्चन आता है इस टॉपिक से। लिखिए एक question. The question is which of the following alcohol, which of the following alcohol give turbidity immediately? Option 1 is ethyl alcohol, option 2 is, option 3 is, option 4 is। बताइए। ये कौन सा ALCOHAL है? Primary alcohol. यहाँ पर 1 2 3, अब यहाँ लगाया OH, सेकेंडरी ALCOHAL. 1 2 3, यहाँ लगाया मेथाइल, लेकिन OH यहाँ लगाया, तो प्राइमरी ALCOHAL. लेकिन जब मैं बात करता हूँ <clears throat> इसकी, 1 2 3 4, और यहीं लगा है OH, है ना, 2 methyl 2 propanol, ये देगा, ये भी देंगे। तो क्यों देंगे? लिखो, ड्यू टू फॉर्मेशन। बेंजाइल तो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है भैया, benzyl allyl, due to formation of resonance stabilized carbocation, है ना। आता है कि नहीं आता है? बेंजाइल ALCOHAL और एलाइल ALCOHAL बनाने आता है कि नहीं? चलिए आगे बढ़े।
Yes.
मैं आगे बढ़ जाऊं, हेडिंग डालिए विक्टर मेयर टेस्ट, इसी को और कहते हैं RBW test. मतलब यहाँ पर RBW का कुछ बहुत मतलब नहीं है, कलर है, रेड ब्लू और वाइट, मतलब वाइट मतलब नो कलर, ठीक है। चलो विक्टर मेयर टेस्ट, इसमें लिखेंगे हम लोग कि जो प्राइमरी ALCOHAL है this will give red colour, और क्यों देगी? Due to formation of salt of nitrolic acid. अब हम बात करेंगे सेकेंडरी ALCOHAL की, कौन सा कलर देगा? Blue, due to formation of pseudonitrol. और जो आपका टर्शरी ALCOHAL है this will give no test, मतलब कलरलेस। तो समझ में आ गया RBW का मतलब क्या है? रेड, ब्लू और नो कलर। हो गया। चलो बना के देख लेते हैं। जैसे आपने लिया, पहले इसका रिएजेंट लिख लो, विक्टर मेयर टेस्ट का रिएजेंट लिखो। लिखो क्या, सीखते जाओगे, मैं लिखवा भी दूंगा।
This is nitrolic acid. और जब हम इसको ट्रीट करेंगे बेस के साथ तो हमको क्या मिलेगा? सॉल्ट ऑफ नाइट्रोलिक एसिड। और ये कैसा होगा? रेड कलर का। ओके, हो गया।
Yes.
चलिए अब हम इसको ट्रीट कर रहे हैं सेकेंडरी ALCOHAL के साथ। मैं यहाँ डायरेक्ट PI3 लिख दूँ, हाँ या ना?
Yes sir.
ये देखो, एक सेकेंड जरा यहाँ पे करेक्शन कर लेना, मुझे लगता है कि मैंने इसमें हाइड्रोजन को नहीं लिया है क्या? ये हाइड्रोजन भी है, पूरा अलग हुआ है, दिख गया ना, OH, पानी निकल रहा है, पानी, ठीक है। तो जो प्रोडक्ट बनेगा that is pseudo nitro, कौन सा कलर हो गया? डिग्री ऑफ ALCOHAL लिख लें। मास टर्शियरी देता था तुरंत, then secondary then primary, यहाँ प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी कोई कलर। हाँ आगे बढ़े, बोलिए। No reaction. अच्छा, NO2 के साथ रिएक्ट किया तो कोई रिएक्शन नहीं हुआ। दो टेस्ट हो गया। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं डीहाइड्रोजिनेशन टेस्ट, और उसके बाद मैं आपको पढ़ाऊंगा dichromate test, that is oxidation test. हो गया, चले आगे बढ़े, नोट कर लीजिए। देखिए Dehydrogenation test मतलब क्या निकल रहा है भैया? हाइड्रोजन। डिहाइड्रोजन भी एक तरीके का कैसा रिएक्शन है? ऑक्सीडेशन, है ना। चलिए यहाँ पर जो हम रिएजेंट यूज करते हैं, the reagent is copper at 300 Kelvin, 300 degree Celsius, Kelvin में होगा 573, ठीक है। एक हाइड्रोजन यहाँ से निकला होगा, एक हाइड्रोजन यहाँ से, हो गया। लिखिए, but tertiary alcohol give dehydration and form alkene, like यहाँ पर होगा beta elimination reaction, that is dehydration.
आइसोब्यूटीन। अब हम पढ़ेंगे डाइक्रोमेट टेस्ट या ऑक्सीडेशन टेस्ट, और यहाँ पर जो हम रिएजेंट यूज़ करेंगे वो है Na2Cr2O7 या H+ के साथ एसिडिक मीडियम में। सबसे पहले हम पढ़ने जा रहे हैं प्राइमरी ALCOHAL के बारे में। और जब हमने इसका ट्रीटमेंट किया Cr2O7 2- और H+, that is oxidising agent, हमको क्या मिला? ALCOHAL को इसने सीधे, this is strong oxidising agent, तो इसने ALCOHAL को सीधे क्या बना दिया? एल्डिहाइड वेल्डिहाइड नहीं बनाया, सीधे एसिड बना दिया। और दो क्रोमियम आयन ग्रीन कलर। जब हमने इसी का रिएक्शन तो प्रोडक्ट बना ketone, 2Cr4 again green colour ketone. Okay, कौन सी acid? Carboxylic acid, any carboxylic acid. Primary alcohol, secondary alcohol का दिख गया। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं टर्शियरी ALCOHAL पर क्या होगा। हो गया था ना टर्शियरी ALCOHAL. अगर हमने लिया that is tertiary alcohol और इसको हमने ट्रीट किया तो लिखिए नो रिएक्शन, ठीक है। <clears throat> डाइक्रोमेट आयन का क्या कौन सा कलर होता है? ऑरेंज। पता है कि नहीं? क्लास 11 में आपको रिडॉक्स पढ़ाया होगा, वहां पर पढ़ाया होगा। एसिडिक मीडियम और अल्कलाइन मीडियम में ऑक्सीडेशन स्टेट पढ़ाई है, है ना? यहाँ तक सब समझ में आ गया? चलिए हेडिंग डालिए प्रॉपर्टीज। और प्रॉपर्टीज में हम पढ़ेंगे सबसे पहले boiling point. It is directly proportional to molecular weight and inversely proportional to branching. ये बात किसके लिए? For isomers. For isomer, इसका मतलब नॉर्मल आइसो नियो में ब्रांचिंग सबसे ज़्यादा नियो में होती है, उससे कम आइसो में, सबसे कम नॉर्मल में। तो बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा किसका? Normal alcohol, then iso, then neo. चलिए एक एग्जांपल आप बताइएगा बॉइलिंग पॉइंट का, लाइक CH3OH, C2H5OH, C3H7OH और C4H9OH। भैया बॉइलिंग पॉइंट बताना है। सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर वेट इसका, उससे कम इसका, और हो गया। चलिए हेडिंग डालिए, आगे बढ़े, बढ़ जाए, हेडिंग डालिए बॉइलिंग पॉइंट ऑर्डर। सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होता है एसिड का, उससे कम होता है ALCOHAL का, उससे कम होता है एल्डिहाइड का, उससे कम होता है ईथर का, और सबसे कम होता है एल्केन का या हाइड्रोकार्बन का। रीज़न क्या है? रीज़न क्या है? Due to dimerisation. यहाँ पर ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्ड, और इसमें क्या है? डाइपोल डाइपोल इंटरैक्शन, दो पोलर स्पीसीज के बीच में लगता है। और this is, क्योंकि ये वीक पोलर है स्पीसीज है, this is weakly polar. और यहाँ पर क्या होता है? Van der Waals Van der Waals force attraction हो गया, डन। चलिए हेडिंग डालिए, सॉल्युबिलिटी। सॉल्युबिलिटी लिखिए, लोअर ALCOHAL C1 से C3 are completely soluble, that is miscible in water due to formation of hydrogen bond with water. Okay, but as the molecular weight increases, non-polar alkyl group become dominate, hence hydrogen bonding tendency and water solubility decreases. For example, अगर मैं बात कर रहा हूँ, चलिए नोट करिए, solubility is inversely proportional to molecular weight. Okay, जैसे यहाँ पर solubility की बेसिस पर methyl alcohol, ethyl alcohol, propyl alcohol, butyl alcohol, solubility किसकी ज़्यादा होगी तो ऑर्डर ऐसा बनेगा। ओके, मुझे लगता है आपको समझ में आ गया। तो बॉइलिंग पॉइंट और सॉल्युबिलिटी इनवर्स हो गया है ना। चलिए रेडी, नोट कर लिया आप लोगों ने। चलिए हेडिंग डालिए general formula. The general formula is CnH2n + 2O। अब ये जनरल फार्मूला आपका ALCOHAL के लिए भी है और ETHER के लिए भी है। लाइक एग्जाम्पल C4H9OH या C4H10O लिख दूँ, बल्कि ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस हिसाब से ब्यूटाइल, इस जनरल फार्मूला के लिए में 4 ALCOHAL बनती हैं। कितनी बनती हैं? बनाया है ना आइसोमेरिज्म चैप्टर में, जिसमें 2 आपकी प्राइमरी ALCOHAL होती है, एक आपकी सेकेंडरी ALCOHAL होती है और एक आपकी टर्शरी ALCOHAL होती है। और इसके बाद क्या है? ETHER. ETHER बनता है 3, टोटल 7 स्ट्रक्चरल आइसोमर हो गया। चलिए, जब मैं बात करता हूँ C5H10O H12O, यहाँ पर बनेगा 8 ALCOHAL और 6 ईथर, टोटल 14 स्ट्रक्चरल आइसोमर। इसमें से 4 प्राइमरी ALCOHAL, 3 सेकेंडरी ALCOHAL और 1 टर्शियरी ALCOHAL. ठीक है, हो गया। अब हम बात करते हैं स्ट्रक्चर की। तो लाइक तो बॉन्ड एंगल 111 डिग्री क्यों है? Due to steric repulsion between bulky alkyl group. और देखो ALCOHAL में कितना है, 108 डिग्री, यहाँ पर बॉन्ड एंगल देखो बढ़ गया। <clears throat> समझ में आया? यहाँ पर जो कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड लेंथ है this is 136 picometre. और लिखो in alcohol and ether carbon oxygen bond length is almost same और that is 141 picometer, 141 <clears throat> picometer. चलो हो गया। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं रिएक्शन।
यही से हम लोग दो जगह से रिएक्शन होगी, एक तो ये हो सकती है R O और H है, एक बार ये बॉन्ड ब्रेक हो तो क्या हो जाएगा, R O minus that is alkoxide ion. एक बार ये बॉन्ड ब्रेक हो that is R और OH माइनस, ये पार्टिसिपेट करे रिएक्शन में, राइट। ये जानने के लिए इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपको आता है ही है। दो जगह की ब्रेकिंग है, तो एक बार OH बॉन्ड ब्रेक हो और एक बार CO bond break हो, कौन सा बॉन्ड? तो पहले हम लोग पढ़ेंगे जो reaction that is due to breaking of CO bond, OH bond, फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में यहीं से पढ़ेंगे। Thank you.